हेलो फ्रेंड्स विल्कम तो माइ चैनल नीनु टॉक्स गैस आज मैं आपके साथ शेयर तरूंगी बेबी हेरबेंड रिव्यू जो मैंने क्लफ एक्टी से पर्चेस किया है सो लेट सेट सब्सक्राइब तो गैस यह हमारा यह फर्स्ट हेरबेंड जो मैंने पर्चेस किया है कि मुझे कुछ इस तरह की पैकिन में रिसीव हुआ था आयो ओपन करते हैं इसको गैस यह एक पिंक कलर का हेरबेंड है बेबी पिंक कलर का जिसमें एक बो बना हुआ है और यह जो मटेरियल है यह शिफॉन का मटेरियल है और इसका जो रबर है वो भी काफी अच्छी कॉलिटी का है और यह अगर मैं बता हूँ आपको तो यह बहुत ही अच्छी कॉलिटी का मुझे रिसीव हुआ है रेट के एकॉर्डिक और बेबी हेड पे ये बहुत ही अच्छा लगता है तो बेबी फोटो शूट के लिए आप इसको डेफिनिटली यूज़ कर सकते हैं ये बहुत ही ब्यूटिफुल पीस है याइस सेकिंड पीस है मुझे इस तरह की पैकिन में रिसीव हुआ है कैस की देखिए ये भी बहुत ही ब्यूटिफुल पीस है इसमें रेड कलर का रोज दिया गया उपर जो की सेटिंग मटियल में है और नीचे जो है वाइट कलर की लेस प्रोवाइट की गई है जो की बहुत ही अच्छी और क्वालिटी की है इसको भी अगर आप बेबी हैड पर जब लगाएंगे तो ये भी बहुत ही अच्छा दिखेगा और आपका जो बेबी का फोटो शूट अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ही ब्यूटिफुल हेर बैंड है ये तो डेफिनिटल आप इस हेर बैंड के लिए भी जा सकते हैं इन दोनों हेर बैंड के है ये यलो कलर का है ये जब काई मैंने इसको ऑर्डर किया था तो ये बहुत ही एक लाइप बेभी पींक कलर का पिक में शो हो रहा था जो कि बहुती ब्यूटिफुल पीस लग रहा था बट जब ये इसको ऑर्डर किया तो वहाँ पर कोई भी color option अवेपिलेबल नहीं था और इसका material जो है वो भी इतना अच्छी quality का नहीं है यहां पर वाइट कलर का बीट दिया गया है पर यह अगर मैं personally बोलू तो बेबी हेट पर बेबी का जो face है वो बहुत छोटा दिखता है और हेर बेंड जो है वो बहुत ही बड़ा दिखता है तो यह मुझे उतना अच्छा नहीं लगा तो इसको मैं आप लोगों को recommend नहीं करूंगी कि आप इसको purchase कीजिए विक्रस यह उतना attractive नहीं है जितना की photograph में लगा है तो guys आज मेरे पास review करने के लिए यह तीन hairband ही थे और I hope you like my video अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आया या useful लगा तो guys please do like my video and subscribe my channel and don't forget to hit bell icon to get my latest updates Thank you